हाँ, नमस्कार, आप सब लोग जुड़े हैं। एनडीडीबी द्वारा आप सबका इस कार्यक्रम में स्वागत है। मैं गुलशन शर्मा सहकारिता प्रशिक्षण समूह से हूँ। आज का कार्यक्रम उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ के लिए रखा गया है। आज का शीर्षक है स्वच्छ दूध उत्पादन, अधिक मुनाफा कमाने का एक तरीका या जरिया। इस संदर्भ में डॉक्टर सुरेश पहाड़िया एवं डॉक्टर जगदीश नायका गुणवत्ता आश्वासन समूह यानी कि क्वालिटी एश्योरेंस ग्रुप से विशेषज्ञ इस संबंध में आपको संबोधित करेंगे। तो इसी तरह अभी जो है इसको आगे बढ़ाते हुए मैं डॉक्टर सुरेश पहाड़िया से रिक्वेस्ट करूँगा कि आपको संबोधित करें और आपको इसके बारे में बताएँ और प्रेजेंटेशन को शुरुआत की शुरुआत करें।
धन्यवाद गुलशन सर। आ, मेरा आ, आप सभी को नमस्कार। मेरा जगदीश नायका, हम दोनों आपसे इस स्वच्छ दूध उत्पादन एक महत्वपूर्ण विषय है, इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। स्वच्छ दूध उत्पादन में आज हम क्या-क्या चर्चा करेंगे, इसमें आप देखेंगे दूध खराब क्यों हो जाता है, इसका क्या कारण है, गुणवत्ता का स्तर नीचे क्यों चला जाता है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। गुणवत्ता क्या होती है और स्वच्छ दूध उत्पादन का महत्व क्या है, इसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। और इससे संबंधित स्वच्छ दूध उत्पादन करने से संबंधित हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी है, तो इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो ये एक भूमिका है, हम इसमें क्या-क्या कवर करने वाले हैं, लेकिन बीच-बीच में और भी बहुत सारी इसमें हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम दूध उत्पादन का परिदृश्य हमारे देश में क्या है वो हम जान लेते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, 1999 के बाद से भारत हम दुनिया का सबसे नंबर वन पर है दूध उत्पादन में। और अभी का अभी बात करते हैं सन उन्नीस दो हज़ार उन्नीस और बीस में, तो लगभग एक सौ अट्ठानवे मिलियन टन दूध का उत्पादन हुआ है, जिसके हिसाब से प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता जो है वो 407 ग्राम प्रतिदिन है, जो कि पर्याप्त मानी जाती है भारत के हिसाब से। तो ये कुल मिला के ये कहना है कि अभी के हिसाब से हमारा भारत देश जो है दूध उत्पादन पर दूध उत्पादन पर अपने ऊपर आत्मनिर्भर है। अभी हम किसी भी प्रकार से जो है दूध का बाहर से आयात नहीं कर रहे हैं। तो ये हमारे लिए एक बहुत गर्व की बात है कि हम एक तो दुनिया में, विश्व में दूध उत्पादन में नंबर एक पर है और अभी हम किसी भी प्रकार का दूध उत्पादन आयात नहीं कर रहे हैं। अभी हम बात करेंगे कि दूध की गुणवत्ता में क्या कारण है, जो हमारे यहाँ पे ऐसा क्या सिस्टम है और बाहर के देशों में क्या सिस्टम है, जिसके कारण हमारे यहाँ पे जो दूध की गुणवत्ता को बरकरार रखने के लिए समस्याएँ आती है। जैसे हमारे यहाँ पे देखते हैं कि हमारे यहाँ जो दूध संग्रहण करने का जो जो देखते हैं तो उसमें देखते हैं कि भौगोलिक क्षेत्र में फैले हुए किसान है। यहाँ पे बड़े-बड़े फार्म नहीं है। हम यहाँ पे एक-एक किसान जो है वो समिति से जुड़ा है और बहुत बड़े एरिया में भौगोलिक क्षेत्र में जुड़े होने के कारण हमें यहाँ पे दूध संकलन करना होता है। तो यह एक बहुत बड़ा हमारे लिए एक चैलेंज है। इसी के साथ कभी-कभी अशिक्षा और जागरूकता की कमी के कारण भी हमारे यहाँ पे ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, जिसके कारण से हमें दूध की गुणवत्ता में कभी-कभी समस्या आती है। हमारे यहाँ दूध संग्रह की व्यवस्था क्या है? अगर हम देखते हैं सहकारी संस्था में तो आप देखेंगे जो जानवर से जब हम दूध निकालते हैं पशु से, दूध निकालने के बाद ये समिति तक लेके आया जाता है। समिति पर इसका परीक्षण होता है, उसका वजन होता है और उसमें जो फार्मर्स, जो प्रोड्यूसर जो है जितना क्वालिटी का दूध लेके आता है उसके हिसाब से उसको उसका रेट मिलता है। इसके बाद यहाँ पे टेस्टिंग होने के बाद यहाँ पे दूध को कभी ठंडा भी किया जाता है, बीएमसी होता है या चिलिंग सेंटर होते हैं। यहाँ पे ठंडा करने के बाद दूध को डेयरी तक लेके जाया जाता है और दूध की डेयरी से प्रोसेस और पैक होने के बाद इसको आगे ग्राहक के पास पहुँचाया जाता है। तो एक ये एक सामान्य व्यवस्था हमारे यहाँ पे सहकारी मंडली में, सहकारी व्यवस्था में ये होती है। तो इसी इसी श्रृंखला में हम ये देखेंगे कि कहाँ कहाँ पे क्वालिटी के चैलेंजेस हमारे पास है और हमें किसान भाई और बहन इसमें क्या बड़ा रोल अहम रोल पे कर सकते हैं, इसके बारे में हम जानेंगे। जैसा कि हम बात कर रहे थे कि हमारे यहाँ पे जो व्यवस्था है वो अलग प्रकार की है। अगर हम बात करते हैं कि बाहरी विकसित देशों की तुलना में, है ना, तो ये जैसे कि ये मिल्किंग मशीन हमारे यहाँ पे बहुत कम ऐसे फार्म है जहाँ पे ये मिल्किंग मशीन से होता है। बहुत सारी जगह पे हाथ से ही दूध को दुहा जाता है। तो हम अभी ये ये कंपैरिजन करने का बताने का इसलिए है क्योंकि जो जो वातावरण का जो है वो एक तो अलग है ही है, साथ में जो व्यवस्था हम करते हैं जिसके कारण से दूध का रख रखाव करते हैं, उसमें बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, उसमें हम बात करेंगे। अब सबसे पहले देखते हैं कि जैसे मैंने पहले बताया कि हमारा अभी तक जो है दूध उत्पादन है लगभग 200 मिलियन टन के आसपास हो गया है और आने वाले समय में देखा जाए कि 2030 में लगभग ये दो मिलियन टन हो जाएगी। ये एक सरकारी आंकड़ा है जो कि अध्ययन सर्वे करके ये पाया गया है कि दो मिलियन टन दूध का मांग बढ़ेगी। अब देखते हैं कि अगर दूध की मांग को अगर हम पूरा नहीं कर सकेंगे अगर आने वाले समय में, तो क्या हो सकता है, तो हमें दूध के पदार्थ आयात करने पड़ेंगे और आयात करने पर जो है किसान को उचित दाम ये मिलेगा इसकी गारंटी नहीं है। दूसरा, अगर हम देखते हैं कि आजकल जो ग्राहक है वो बहुत जागरूक हो चुके हैं, उनको पता है कि हमें किस क्वालिटी का दूध चाहिए। अगर आप क्वालिटी वाला दूध नहीं दे पाते हैं तो उसके पर्याप्त जो उचित दाम आपको नहीं मिलेंगे। और भी बहुत सारे कारण है कि जैसे कि अगर देखा जाए तो हमारे जो कानून बने हैं, जो आपने सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने सुना होगा कि एफएसएसएआई के बारे में, जो कि एक संस्था है जो पूरा सख्ती से कानून लागू करती है पूरे भारतवर्ष में। तो इसके हिसाब से हमें बहुत ध्यान रखना है और उसी के आधार पर ही हमें दूध की क्वालिटी को बरकरार रखना है। तो डेयरी में जब तक दूध जाता है, जो मैंने पहले एक श्रृंखला बताई थी, डेयरी डेयरी में दूध उत्पादन होता है, जो जो पशु से लेके डेयरी तक आने में लगभग चार से पाँच घंटा लगता है, कहीं कहीं छः घंटा भी लग जाता है। तो इस दौरान बैक्टीरिया की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, है ना। और इसके कारण क्या होता है, दूध को डेयरी में पाश्चराइज किया जाता है या यूँ कहें कि गर्म किया जाता है। अभी गर्म करते हैं तो उसका एक तापमान होता है। तो अभी डेयरी के हिसाब से अगर ज़्यादा बैक्टीरिया की संख्या होगी शुरू में, तो डेयरी को बहुत ज़्यादा तापमान पर गर्म करना पड़ेगा दूध को, और उससे क्या होगा, प्लांट को स्टीम का जो कीमत है वो ज़्यादा देनी पड़ेगी। इससे डेयरी को जो है नुकसान ज़्यादा होता है, है ना। तो ये हमारा प्रथम दायित्व है कि जो कच्चा दूध हम डेयरी तक लेके जा रहे हैं उसमें बैक्टीरिया की संख्या कम से कम हो, ये हम ही सुनिश्चित कर, कर सकते हैं। जो शुरू में अगर हमने बैक्टीरिया की संख्या को कम रख दी तो जब डेयरी पर दूध आता है तो उसमें डेयरी को ज़्यादा तापमान पर गर्म करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह हम दूसरा अगर उदाहरण देते हैं, कुछ ऐसे प्रीमियम पदार्थ हैं हमारे यहाँ पे, जैसे दही, योगर्ट, चीज़, या यूँ कहें जो दूध को दूध को फाड़ के जो चीज़ें बनाई जाती है, जो प्रोडक्ट्स बनाते हैं, उसमें अगर किसी कारण से एंटीबायोटिक की मात्रा ज़्यादा हो गई तो उससे जो पदार्थ आप बना रहे हैं वो पदार्थ अच्छा नहीं बनेगा। और कभी-कभी आपने देखा होगा कि जो दही होता है वो पूरा जमा होना चाहिए, लेकिन वो जमा नहीं होने के कारण की की जगह वो पूरा पानी-पानी जैसा होता है, पानी अलग हो जाता है, वो सॉलिड्स अलग हो जाते हैं। तो ये किस कारण से होता है? ये कारण होता है ये एंटीबायोटिक्स, जो दवा, एंटीबायोटिक का मतलब जो दवा हम जानवर को देते हैं, वो दवा की मात्रा भी दूध में आ सकती है और अगर ज़्यादा आती है तो इससे ये जो प्रोडक्ट्स मैंने गिनाए हैं और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स, इससे प्रोडक्ट्स बनने में बहुत सारी खामियाँ आएगी, वो प्रोडक्ट अच्छे से बनेगा ही नहीं। और इसी कारण से अभी हम और देखते हैं, अगर दूध को हम बीएमसी में चार डिग्री सेंटीग्रेड पे सेल्सियस पे अगर ठंडा करते हैं तो इससे क्या फ़ायदा होता है कि दूध डेयरी में ले जाके पुनः ठंडा करने की आवश्यकता नहीं होती है। कुल मिला के हम ये देख सकते हैं कि स्वच्छ दूध उत्पादन करने से सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा वो किसानों को होगा। किसानों को अगर देखते हैं कि कुछ-कुछ डेयरी जो होती है उन्होंने इंसेंटिव स्कीम भी रखी हुई है। इसका क्या मतलब होता है कि उस उन्होंने एक पैरामीटर रखा हुआ है कि दूध में अगर बैक्टीरिया की संख्या कम होगी तो आपको दूध की कीमत के अलावा कुछ पैसा अलग से मिलेगा। तो बहुत सारे ऐसे डेयरी अभी इस तरह का इसमें प्रैक्टिस में है, वो आपको भी ध्यान में होगा। तो हम देखते हैं कि इससे स्वच्छ दूध उत्पादन पर किसानों को भी फायदा है, ग्राहकों को भी फायदा है और डेयरी को भी फायदा है। तो सभी को इसमें फायदा होने वाला है। और भी बहुत सारी जानकारी हम समय-समय पे बताएंगे कि स्वच्छ दूध उत्पादन के क्या फायदे हैं। बीच-बीच में भी हम जब भी आएगा हम उसमें चर्चा करेंगे। ये एक छोटा सा उदाहरण देखें एक साथ हम आगे बढ़ते हैं। जैसा कि एक इसी स्लाइड में ये भी बताया है कि अगर आप देखिए कि भारत से दूध का निर्यात कितना होता है, बहुत ही कम होता है। क्यों, क्या कारण है बहुत कम निर्यात होता है? एक बहुत सारा कारण है क्वालिटी। क्वालिटी अगर अच्छा होगा कि तो आप दूर तक के बाजारों में पहुंचा सकते हैं और आप निर्यात भी कर सकते हैं। यहाँ से भारत से दूसरे देश में भी हम भेज सकते हैं। और आप सब जानते ही हैं कि अगर हम बाहर भेजेंगे तो उसका दाम बहुत अच्छा मिलेगा और वो दाम अच्छा मिलेगा तो इससे किसानों को ही फायदा होगा, है ना। तो कुछ कुछ जो है कारण मैं यहाँ पे गिना पा रहा हूँ, हो सकता है कि बहुत सारे कारण आपकी भी जानकारी में आए होंगे और आपको पता होगा। तो हम इसमें अब आगे बढ़ते हैं।
दूध के संबंध में गुणवत्ता क्या है? अभी हमने क्वालिटी बहुत बार बात किया है, बट क्वालिटी होती क्या है? हम किसे कहें कि अच्छा दूध है, किसे कहें ये खराब दूध है? तो आइए हम और जानकारी प्राप्त करते हैं। अब इसमें आप देखिए तीन तरह के आयाम दिखाए गए हैं। सबसे पहला देखते हैं वो है सेंसरी, मतलब आप दूध को पहचान बिना किसी मशीन की सहायता से आप दूध की पहचान कर सकते हैं। कैसे? जैसे कि गंध, सुगंध, स्वाद। ये ये अक्सर हम जब समिति पे दूध लेके जाते हैं तो समिति पे जो सेक्रेटरी होता है या जो टेस्टर होता है वो सबसे पहले यही चेक करता है और उसी के आधार पर जो अनुभव वाला जो सेक्रेटरी होता है वो तुरंत बता देता है कि इसमें क्या मिलावट है या नहीं है, या या दूध में किसी तरह किसी की गंध आ रही है, तो वो सारा अनुभव वाला जो सेक्रेटरी होता है बहुत अच्छे से बता पाता है। ये सेंसरी जो होता है इसमें आप देखते हैं फैट और एसएनएफ। दूध में प्राय क्या होता है, फैट और एसएनएफ और पानी, ये तीन चीजें होती है। अगर इसके अलावा बाहर से कोई भी चीज आ जाती है तो इसको हम इसमें दूध की क्वालिटी को खराब मानते हैं, है ना। इसमें और आगे हम बात करेंगे। दूसरा आता है दूसरा संरचना के आधार पर जो मैं अभी बता रहा था, दूध में fat, solid not fat. Solid not fat का आप देखेंगे तो क्या होता है, जिस दूध में और भी चीजें होती है जैसे कि लैक्टोज, प्रोटीन, कैल्शियम, ये सब चीजें भी दूध में पर्याप्त मात्रा में होती है। इसी कारण से दूध को एक संपूर्ण आहार माना गया है। लेकिन किसी कारण से अगर किसी दूध में कुछ मिलावट की जाती है तो ये दूध की क्वालिटी को खराब कर देता है, चाहे वो पानी की ही क्यों ना हो। अभी हम बात करते हैं खाद्य सुरक्षा के आधार पर और भी बात करेंगे। जैसे जैसे हम सिंपल सा उदाहरण देते हैं कि दूध में अगर मक्खी, मच्छर या या कचरा वगैरह आ जाता है, चारा आ जाता है, तो इसके कारण से दूध की क्वालिटी को खराब माना जाता है। इसी तरह से दूध में जो जीवाणु बोलते हैं बैक्टीरिया, बैक्टीरिया संख्या आ जाती है तो वो दूध, उसके बारे में आपको ज़्यादा जागरूक होने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि बैक्टीरिया ही है जो दूध को रखे रखे खराब कर देता है। आप उसमें कुछ भी मिलाएंगे नहीं, फिर भी दूध में बैक्टीरिया के कारण दूध खराब हो जाता है और जब तक डेयरी तक जाता है दूध वो कभी फट भी सकता है, कर्डल हो सकता है, उसमें एसिडिटी बढ़ सकती है। इसी कारण से कुछ ऐसे केमिकल्स है जो कि कभी जानबूझ के नहीं मिलाए जाते हैं, लेकिन दूध में आने की संभावना रहती है। जैसे कि जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि एंटीबायोटिक्स जो दवा हम जानवर को देते हैं वो दूध में आ सकती है। इसी तरह के से जो चारा और जो जो हरा चारा या या फीड, कैटल फीड हम खिलाते हैं, उसके माध्यम से कुछ ऐसे विषैले तत्व भी दूध में आ सकते हैं। अगर हमने सही से रख रखाव नहीं किया उन चीजों को और उसमें अगर फफूंदी आ जाती है, फफूंदी के माध्यम से एक विषैला तत्व पैदा होता है और वो दूध में आ सकता है। तो इन्हीं चीजों को हम और विस्तार से हम चर्चा करने वाले हैं आगे। तो कुल मिला के ये तीन आयामों के आधार पर दूध की क्वालिटी की गणना की जाती है, उसको परखा जाता है।
जैसे कि दूध की संरचना में यहाँ पे बताया गया है, आपको पता है दूध का जो रेट मिलता है वो फैट के आधार पे मिलता है, और अगर गाय का है तो वो फैट और एसएनएफ दोनों के आधार पर मिलता है। दूध का सबसे ज़्यादा क्या होता है, पानी ज़्यादा होता है इसमें, उसके साथ फैट होता है और एसएनएफ होता है जिसको वसा रहित पदार्थ भी बोलते हैं। आप देखेंगे फैट कितना रहता है गाय में, साढ़े तीन से लेके पाँच के बीच में फैट रहता है। कहीं कहीं ज़्यादा भी मिलता है, जैसे गीर है, जो जो हमारी इंडिजीनियस ब्रीड बोलते हैं, उसमें फैट का जो लेवल होता है वो ज़्यादा होता है क्रॉस ब्रीड के कंपैरिजन में। इसी तरह भैंस के दूध में आप देखेंगे पाँच से लेके नौ नौ तक फैट परसेंटेज उसमें होता है। और एसएनएफ कितना पाया जाता है, एसएनएफ रहता है आठ तीन से आठ पाँच के बीच में रहता है गाय में, और भैंस में रहता है नौ से दस के बीच में। और वसा रहित पदार्थ जैसा कि मैंने बताया कि और भी चीज़ें होती है, जैसे प्रोटीन होता है, लैक्टोज होता है, विटामिन, मिनरल्स। तो कुल मिला के दूध एक बहुत अच्छा खाद्य पदार्थ है सभी के लिए, बच्चों से लेके बुजुर्ग के लिए, वयस्क के लिए, सभी के लिए दूध बहुत एसेंशियल है, बहुत ज़रूरी है। इसी कारण से इसको एक संपूर्ण आहार माना जाता है। अब हम एक महत्वपूर्ण विषय के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि बैक्टीरिया क्या होती है। बैक्टीरिया के बारे में हमने सुना है। बैक्टीरिया अभी हमें जैसे जानकारी, छोटी सी जानकारी देखते हैं तो बैक्टीरिया सभी जगह विद्यमान रहते हैं, लेकिन ये ध्यान में रखें कि जहां गंदगी ज्यादा वहां बैक्टीरिया ज्यादा। और बैक्टीरिया दूध में एक बार आ जाता है तो उसको दूध में आप ऐसे निकाल नहीं सकते, आपको ना तो छान के निकाल सकते हैं ना किसी कारण से निकाल सकते हैं इसको, बैक्टीरिया को। तो दूध में बैक्टीरिया आके करता क्या है, दूध में बैक्टीरिया आके करता क्या है, जैसा कि मैंने बताया कि दूध में लैक्टोज होती है जो दूध की शक्कर मानी जाती है। तो सबसे पहले दूध की शक्कर पे ये आ, खाना चालू करता है। दूध की जो वसा होती है फैट, उसको खाना चालू करता है। प्रोटीन, इन सब चीजें इनके लिए भी, कीटाणु के लिए भी एक बहुत पोषक तत्व है। वो इनको तोड़ना चालू करता है और तोड़ के उसमें क्या करता है कि अपनी संख्या में भी वृद्धि करता है और खराब चीजें पैदा करता है, जैसे कि दूध का खट्टा हो जाना, दूध में गैस आ जाना, कभी-कभी गैस भी आ जाती है दूध में, और कभी-कभी जो होती है ऐसे हानिकारक कीटाणु भी होते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए सीधे-सीधे तौर पे खराब है, तो ऐसे भी दूध में आ जाती है, जिनके कारण गुणवत्ता खराब हो जाती है। दूध की क्वालिटी तो खराब हो ही जाती है, दूध पीने के लिए भी अच्छा नहीं माना जाता है, है ना। तो आप देखेंगे अब अब आप में से कोई लोग बोलेंगे कि कीटाणु जो होते हैं वो दोनों प्रकार के होते हैं। जी हाँ, दोनों प्रकार के होते हैं, कुछ लाभदायक भी होते हैं, कुछ हानिकारक होते हैं। अब लाभदायक जो होते हैं वो आप देखेंगे कि दही और जो जो हम चीज़ें घर पे बनाते हैं उसमें लाभदायक कीटाणु मिलते हैं जो हमारे शरीर के लिए, जो हमारे पेट के लिए, हमारे, हमारा जो पाचन क्रिया के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन जो ये दूध में जो कीटाणु आते हैं, जो हमें हमें बोलते हैं कि बिन बुलाए मेहमान की तरह वो आ जाते हैं दूध में, उनको हमें किस तरह से रोकना है, क्योंकि ये गंदी जगह से आके दूध में आ जाते हैं, इनको हमें रोकना है। और इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि दूध में एक बार बैक्टीरिया आ गया तो ये अपनी संख्या में बहुत तेजी से वृद्धि करता है। जैसे कि एक उदाहरण के तौर पे यहाँ बताया है, अगर शुरू में दूध में 100 बैक्टीरिया है तो एक घंटे के अंदर वो 500 हो जाते हैं और चार घंटे के अंदर एक लाख बैक्टीरिया हो जाते हैं। तो आप अब अनुमान लगा सकते हैं कि अगर शुरू में हमने साफ सफाई नहीं रखी तो जब डेयरी पे या समिति पर लेके जाएंगे तो उसमें लाखों या कभी-कभी करोड़ों की संख्या में बैक्टीरिया आ सकते हैं। तो यहाँ पे ये चीज आपको जानकारी ज़रूर रखनी चाहिए कि हमें शुरू में किस तरह कीटाणु के प्रवेश को रोका जाए, वो हम आगे हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। अभी हमने जान लिया कि बैक्टीरिया क्या है, दूध में आके वो करते क्या है। अब हम ये जानेंगे ये बैक्टीरिया दूध में आते कहाँ से हैं। तो एक एक करके हम देखेंगे इसमें। तो ये पांच प्रमुख स्रोत बताए हैं जिनके कारण से बैक्टीरिया दूध में आ सकते हैं। जैसे पहला पशु, पशु का अगर हमने साफ सफाई पे ध्यान नहीं दिया तो सबसे ज्यादा वहां से आएंगे। पशु अगर बीमार है, पशु को थनैला रोग है या कोई और रोग है, उसके माध्यम से भी दूध की क्वालिटी खराब हो जाएगी। दूसरा है जो दूध दोहने वाले हम खुद, अगर हमने अपनी व्यक्तिगत साफ सफाई अच्छे से नहीं रखी, अगर हमने अच्छे साबुन से हाथ नहीं धोए दूध धोने से पहले, या हमने रख रखाव सही से नहीं किया, या हम कभी-कभी हम खुद रोगग्रस्त है और हमने दूध निकाला है, तो इसके माध्यम से भी दूध में बैक्टीरिया आएंगे और दूध की क्वालिटी को वो खराब करेंगे। इसके साथ दूध में उपकरण, जो बर्तन हम काम में लेते हैं, जो बाल्टी काम में लेते हैं, वो क्या साफ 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 सुथरी है? अगर वो साफ सुथरी नहीं है, या कभी-कभी होता है कि हम अगर स्टील की जगह हम दूसरा काम में ले रहे हैं, कभी प्लास्टिक काम में ले रहे हैं, कभी कुछ और, या कभी दूध रखने वाले बर्तन में कुछ और चीजें रखी हो, तो इन सब चीजों से दूध की क्वालिटी पे बहुत बड़ा असर पड़ता है, वो हमें ध्यान रखना है। दूध के बर्तन जो होते हैं वो स्टील के होने चाहिए और समय-समय पे उसकी सफाई बहुत जरूरी है। चौथा कारण अगर देखते हैं कि आसपास का वातावरण, जहाँ पे हम दूध निकालते हैं या समिति के आसपास का वातावरण, क्या वो दूषित तो नहीं है? क्या हमने बराबर साफ सफाई रखी है आसपास की? ये बहुत चीजें इस पे ध्यान रखनी है। इसी तरह संग्रहण और परिवहन का, जहाँ पे हम जहाँ पे पशु को रखते हैं, क्या वो स्थान हवादार है, साफ सुथरा है?
इसी तरह दूध को परिवहन, ये ये बताया जाता है कि दूध को जितना जल्दी हो सके हम आ, समिति तक पहुंचाए और जितना जल्दी हो सके दूध को या तो ठंडा करना चाहिए या दूध को पाश्चराइज करना चाहिए। तो अभी अभी बहुत सारी जगह पे बीएमसी भी आ गए हैं। तो बीएमसी आने का ये मतलब नहीं है कि हम आराम से लेके जाए। इसको, इसका बीएमसी का मतलब ये होता है कि जितना जल्दी दूध बीएमसी में चला जाएगा तो उसमें बैक्टीरिया को उसको बढ़ने नहीं देगा, जितना ठंडा ठंडा में बैक्टीरिया बढ़ेगा नहीं। अब एक सिंपल सी चीज में ये बताया गया है यहाँ पे, अगर एक मक्खी, यहाँ मक्खी का एक उदाहरण दिया है, एक मक्खी अगर यहाँ पे गंदी जगह से उड़ के दूध में गिरती है तो अपने साथ लगभग 10 लाख कीटाणु लेके आ सकती है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। आमतौर पे गांव में हमारा परिदृश्य हमें पता है किस तरह से रहता है, तो हमें ये ध्यान रखना है कि मक्खियाँ और इस तरह की गंदगी आसपास नहीं रहे और वो दूध में नहीं आए। बैक्टीरिया जैसे दूध में आते हैं तो क्या इसका जांचने का तरीका है? आ, यस, आ, उसका जांचने का तरीका है और बहुत सारे तरीके हैं। और जो जो बहुत जो जिसको बोलते हैं क्विक तरीका है, रैपिड तरीका है, वो है मिथाइलिन ब्लू रिडक्शन परीक्षण। ये एक बहुत जल्दी से जांचने वाला एक तरीका है। नहीं तो जो डेयरी में क्यूसी लेबोरेटरी होती है वहाँ पे टेस्ट करने जाएंगे तो उसमें कम से कम दो दिन लगते हैं बैक्टीरिया की जांच करने में। लेकिन ये जो है गांव स्तर पर ही ये परीक्षण किया जाता है। इसको बोलते हैं M B R T, methylene blue reduction test. तो इसमें क्या होता है, इसमें एक बी I S एक मानक संस्था है जो जो आप सुनते हैं सोने सोने पर जो एक मार्क सोने पर जो ग्रेडिंग देती है, वो संस्था इसमें भी ग्रेडिंग दिया हुआ है। उसने बताया है कि अगर कच्चे दूध में एम बी आर टी का समय अगर 30 मिनट से नीचे है तो इसको बहुत खराब क्वालिटी का दूध माना जाता है। एक से दो घंटे के बीच में आता है एम बी आर टी का समय तो उसको अच्छा माना जाता है, और तीन से चार घंटे में अच्छा, और पाँच घंटे से ऊपर जो है वो दूध को बहुत अच्छे की गणना में आता है। तो कुल मिला के इसमें यह रहता है कि जितना कम समय है इसका मतलब उसमें कीटाणु की संख्या ज़्यादा है और वो दूध को खराब कर रहा है। तो हमें यह ध्यान रखना है कि एम बी आर टी का समय ज़्यादा से ज़्यादा आए, इसके हमें करना है। ये तो एक परीक्षण का तरीका है, इसको बारे में आपको जानना जरूरी है क्योंकि आपको खुद से पता चल जाएगा कि हाँ, जो हम दूध लेके आ रहे हैं उसमें बैक्टीरिया की संख्या ज़्यादा है या कम है। अभी धीरे धीरे करके बीएमसी पे भी ये टेस्टिंग होने लगी है और चिलिंग सेंटर पे तो ये बहुत समय से प्रचलित है, ये चल रही है।
आ, हम अभी एक दो चीज़ें जो एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें बात करने वाले हैं, वो है दूध में कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारी जानकारी के बिना आ जाती है दूध में, हमें नहीं पता रहता है लेकिन दूध में आ जाती है। और जो मैंने शुरुआत में बताया था कि एफएसएसएआई एक संस्था है जो कि पूरी निगरानी रखती है, तो उन्होंने एक सर्वे कराया है पूरे भारतवर्ष में सभी जगह पे, जितने भी राज्य है और जितने भी हमारे केंद्र शासित प्रदेश है सभी में ये कराया है और बहुत सारे सैंपल्स दूध के टेस्ट करवाए हैं और उन्होंने इसमें ये पाया गया कि जो दूध में दो प्रकार की जो है जो जो बोलते हैं विषैले पदार्थ दूध में आ रहे हैं, वो एक है एफ्लाटॉक्सिन और दूसरा है एंटीबायोटिक की मात्रा, जो दवा दवा की मात्रा। तो ये दो चीजें दूध में बहुत ज्यादा आ रहे हैं। तो हमें ये जानना यहाँ पे जरूरी है कि ये कहाँ से आ जाते हैं और क्यों आ जाते हैं। हमने तो नहीं मिलाया इसको, बट आ कहाँ से जाते हैं। तो ये देखेंगे कभी-कभी जो अफ्लाटॉक्सिन जो बोलते हैं कि फफूंदी के माध्यम से आ जाते हैं, जो हम हरा चारा रखते हैं या सूखा चारा रखते हैं, अगर वो पानी वाली जगह पर रख दिया या कहीं पे रख दिया तो आप देखेंगे वातावरण में अगर नमी ज्यादा है या उसका रख रखाव सही से नहीं किया हमने चारा का या कैटल फीड का, तो उसमें फफूंदी लग जाती है और वो फफूंदी जो है इसके कारण से अफ्लाटॉक्सिन पैदा होता है। और अफ्लाटॉक्सिन एक बार आ गया तो वो पशु अगर खाता है, वो पशु के माध्यम से दूध में भी आता है। और ये हम अपने हिसाब से नहीं कह रहे हैं कि एक पूरे राज, सभी राज्यों में ये टे, टेस्ट किया है और इसी में ये अध्ययन में आया है कि इसकी मात्रा दूध में ज़्यादा आ रही है। तो इसके बारे में हम अब अभी किसानों को और सभी जगह पे हम जागरूक कर रहे हैं। आप देखेंगे ये फफूंदी लगा हुआ जो है मूंगफली का दाना देख सकते हैं, यहाँ पे मक्का का दाना देख सकते हैं। अगर इस तरह का दाना में फफूंदी लगी और ये जानवरों को खिलाया जा रहा है तो इससे दूध में एफ्लाटॉक्सिन जो विषैला पदार्थ है वो दूध में आ जाता है। अच्छा, अब ये बहुत जरूरी है कि अफ्लाटॉक्सिन अगर दूध में आ रहा है तो वो हमारे शरीर पर क्या प्रभाव करता है, उससे पहले हम जानेंगे कि पशु के स्वास्थ्य पे क्या प्रभाव डालेगा। पशु के स्वास्थ्य पे आप देखेंगे सबसे पहले ये सबसे पहले ये लक्षण आते हैं कि वो खाना कम कर देता है। इसके साथ क्या होती है, उसमें गर्भ धारण की क्षमता धीरे-धीरे कम होती जाती है और कभी बहुत सारे केसेस में ये भी देखा जाता है कि गर्भपात भी हो जाता है उसको। इसके साथ दूध का जो, जो पशु का जो लीवर होता है उसको खराब करता है और दूध की पैदावार भी कम हो जाती है। तो आप देखेंगे कि पशु पे भी ये सीधा-सीधा प्रभाव तरीके से प्रभावित कर रहा है, तो हमें इसके ऊपर भी ध्यान देना है।
इसके साथ अब हम जानेंगे कि ये मानव स्वास्थ्य पे क्या प्रभाव डाल रहा है। मानव स्वास्थ्य पे देखेंगे तो ये आप देखेंगे जैसे पशु के लीवर को खराब करता है तो हमारे लीवर को भी सीधा सीधा खराब करता है। और इससे क्या होता है, लॉन्ग टर्म में अगर ज़्यादा समय तक हमने इस तरह का दूध या इस तरह का अफ्लाटॉक्सिन वाला चीज़ें खाई तो हमारा यहाँ पे कैंसर जो बोलते हैं कैंसर होने का संभावना, और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारी इम्यूनिटी खराब हो जाती है। आजकल आपने कोरोना वाले समय में आपने देखा होगा, सुना होगा कि इम्यूनिटी खराब हो गई। इम्यूनिटी का मतलब क्या है, जो हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो कम हो गई। तो ये अफ्लाटॉक्सिन भी जो क्या करता है हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को कम करता है और हमारे लीवर्स को खराब करके लीवर का कैंसर के कारण बनता है। सबसे भारतवर्ष में आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा मृत्यु का कारण जो है आंकड़ों के हिसाब से वो है कैंसर। तो हमें यहाँ पे बहुत ज्यादा जागरूक होने की जरूरत है कि कैंसर इस ये अफ्लाटॉक्सिन के माध्यम से भी हो सकता है। अब हम ये देखेंगे कि इससे बचाव का क्या तरीका है। आप क्या कर सकते हैं, किसान भाई बहन यहाँ पे क्या बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले कर सकते हैं, वो क्या रोल होता है उनका। जैसे हम चारा स्टोर करते हैं या सूखा चारा लगाते हैं तो वो सीधे जमीन पर नहीं रखे, नीचे कुछ रखें तो कि जमीन के माध्यम से वो नमी उसमें नहीं चली जाए, और खुले में नहीं रखे, ऊपर छत होनी चाहिए और उसको अच्छी तरह से ढक के रखे। और पशु आहार जो कैटल फीड का जो बैग होते हैं उसको भी जमीन पे नहीं लटा कर रखे, दीवार के से सटा कर नहीं रखे। और पशु आहार को जहाँ रखे वहाँ पर्याप्त मात्रा में हवा होनी चाहिए और रोशनी पर्याप्त मात्रा में होनी चाहिए। इसी तरह कभी-कभी साइलेज जो आप बनाते हैं, साइलेज को अच्छी तरीके से दबा के रखें। अगर दबा के नहीं रखेंगे तो उसमें आ, ये आने के चांस बढ़ जाते हैं। अभी आपने देखा होगा तो आपको ये ध्यान रखना है कि फफूंदी अगर लगा हुआ चारा है तो आपको तुरंत अलग कर दे, उसको पशुओं को नहीं खिलाए। और समय आपको उत्तम क्वालिटी वाला जो पशु आहार है, कैटल फीड है, उसी को अपने पशु को खिलाना चाहिए। ये ये जो है जो यूनियन जो अपने लेवल पे समय समय पे इसका टेस्टिंग कराती रहती है, तो अच्छी गुणवत्ता वाला ही हम कहेंगे कि वो पशु को आपको आहार खिलाना चाहिए। इसी तरह के जो मैंने एफएसएसआई की बात की, एक दूसरा जो सबसे ज़्यादा प्रभावित कर रहा है, जो दूध में आ रहा है, वो है एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक मतलब दवा। कभी-कभी क्या होता है, हम खुद ही डॉक्टर बन जाते हैं, हमें पहले जो डॉक्टर ने दिया है वही वाला लेके दवा उसको जानवर को खिला देते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। और कभी ओवर कभी कभी ओवरडोज हो जाती है। ओवरडोज या अपने से डॉक्टरी करना, ये सब चीज़ें अगर हम करेंगे तो क्या होगा, आप देखेंगे कि लंबे समय तक अगर ये चलता रहा तो एक बताते हैं कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस आ जाता है। ये थोड़ा ये टेक्निकल है लेकिन आपको जानना जरूरी है।
एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट आने का हमारे स्वास्थ्य पे क्या प्रभाव है, हमें इससे क्या हो जाता है? तो आप देखेंगे अगर एंटीबायोटिक, आप देखिए कि एंटीबायोटिक हम सभी माध्यम से अभी हम खा रहे हैं। आगे आप देखेंगे जो जो मीट खाता है, जो चिकन खाता है या जो भी होता है, उस चिकन को भी दवा में एंटीबायोटिक दी जाती है। कभी कभी पशु को ठीक करने के लिए भी एंटीबायोटिक दी जाती है। तो ये क्या है, कभी दूध के माध्यम से, कभी पशु के मीट के माध्यम से हम एंटीबायोटिक हम कभी न कभी उसको खा रहे हैं, जबकि हमें जरूरत नहीं है। अभी क्या होगा, जब जरूरत पड़ेगी तो वो एंटीबायोटिक हमारे ऊपर असर ही नहीं करेगी और हमको बहुत हाई डोज वाला एंटीबायोटिक हमें काम करना पड़ेगा। जो एंटीबायोटिक कभी कभी डॉक्टर चेंज भी कर देता है एंटीबायोटिक, है ना। तो ये देखना है कि इससे एंटीबायोटिक लंबे समय तक रहे तो वो रेजिस्टेंस पैदा हो जाएगा और उससे हमें वो एंटीबायोटिक का जो असर होना चाहिए जब हम बीमार होंगे तो वो असर ही नहीं करेगा। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या आने वाले समय, समय में आने वाली है, नहीं ये भारतवर्ष के साथ साथ पूरे विश्व को में भी आ रही है। तो ये हमें अभी से अभी इसको जागरूक रहना है और हमें ये इंश्योर करना है, हमें ये ध्यान रखना है कि दूध के माध्यम से हम किस तरह से इसको कम से कम कर सकते हैं। तो आप सबसे पहला प्रश्न होगा कि जब पशु बीमार होगा तो हमें एंटीबायोटिक तो देना ही पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे यही कहूँगा कि हाँ, एंटीबायोटिक देना जरूरी है, लेकिन आजकल और भी विकल्प यहाँ पे अवेलेबल है। और जो जो बोलते हैं कि ईवीएम जो, जो आयुर्वेदिक इलाज है, जो हमारा जो पुराने समय से जो चलते आ रही है, वो अभी बहुत सारा इलाज जो है, अगर थनैला रोग आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा जो रोग होता है वो थनैला रोग होता है। तो थनैला रोग के लिए भी यहाँ पे जो बचाव के लिए आयुर्वेदिक इलाज अभी उपलब्ध है और वो यहाँ पे एक नीचे लिंक दिया हुआ है एनडीडीबी की वेबसाइट का, जहाँ पे पूरी विस्तार से हिंदी, इंग्लिश और जो भी बारह बारह भाषाओं में इलाज का क्या क्या तरीका है, आयुर्वेदिक इलाज, खासतौर से थनैला और इस तरह का सभी तरह का इलाज इसमें दिया गया है। आप इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा और इसको प्रोवाइड कर देंगे हम सत्र के अंत में, ताकि आपको इसमें पर्याप्त मात्रा में जानकारी मिलेगी कि अगर एंटीबायोटिक नहीं यूज करना है तो क्या कर सकते हैं हम, किस तरह से हमें पशु को स्वास्थ्य को ठीक रख सकते हैं। तो इसके बारे में भरपूर जानकारी यहाँ पे दी गई है, तो आप उसमें इसका फायदा ले सकते हैं। ठीक है, तो ये बहुत सारी टेक्निकल जानकारी हो गई। अभी हमने यहाँ पे एक स्लाइड में ये बताया कि अगर दूध का क्वालिटी खराब है तो क्या कारण, क्या हो सकता है। ये बहुत जगह पे ये देखा जाता है कि दूध की क्वालिटी खराब होती है तो उसको रिजेक्ट किया जाता है, दूध को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो इस तरह का हमारी सिचुएशन हम नहीं क्रिएट करें, ये हमें ध्यान रखना है। और खराब दूध वाला है वो तो उपभोक्ता के लिए हानिकारक ही है। उपभोक्ता आप और हम दोनों ही हो सकते हैं। किसान जो है दूध देने वाला भी है और किसान खुद उपभोक्ता भी है। क्या आप चाहेंगे कि आपके बच्चे या आप खुद जो है वो अफ्लाटॉक्सिन वाला दूध पिए? क्या आप चाहेंगे कि एंटीबायोटिक वाला दूध आप खुद पिए? शायद हम में से कोई नहीं चाहेगा कि इस तरह का दूध हम पिए। तो हमें ये ध्यान रखना है कि ये जो चीजें अन हमारी जानकारी के बिना भी आ जाती है तो भी हम उसको रोक सकते हैं।
बैक्टीरिया को तो हम रोक ही सकते हैं दूध में आने से, एंटीबायोटिक्स और इस तरह की चीज़ें भी हम दूध में आने से रोक सकते हैं। वो किस तरह से रोक सकते हैं हम और भी जानकारी प्राप्त करेंगे। अभी हम क्या कर सकते हैं, हमने अभी तक जाना कि स्वच्छ दूध उत्पादन क्या होता है, स्वच्छ दूध उत्पादन में बैक्टीरिया के आने से दूध की क्वालिटी क्या हो जाती है, दूध को जल्दी ठंडा करना क्यों जरूरी है। तो अभी हम बात करेंगे कि ये हमें क्या करना चाहिए, हम किसान भाई बहन क्या कर सकते हैं। तो इसमें आपका जो रोल है, जो सबसे पहले ये जान, जानते हैं कि अगर कच्चा दूध अच्छा आप देंगे तभी डेयरी वाला जो है उसको अच्छा कर सकता है। उसके पास कोई मैजिक नहीं है, उसके पास कोई जादू नहीं है कि अगर आपने कच्चा दूध खराब दिया और उसको अच्छा कर दे, है ना। तो ये हमारी जिम्मेदारी बन जाती है और कि हम अच्छे से अच्छा दूध पहुंचाएं ताकि जो दूध जाएगा मार्केट में, जो ग्राहक दूध पिएगा उसके स्वास्थ्य को वो बुरा प्रभाव नहीं करे। ग्राहक पीता किसे, खरीदता किसके लिए, ताकि उसको लगता है कि दूध एक बहुत अच्छा पोषक आहार है, अगर मैं दूध पीऊंगा तो मुझे उससे अच्छा उससे फायदा मिलेगा। लेकिन फायदा मिलने के बजाय अगर इस तरह की चीजें आती है तो उसको फायदा मिलने के बजाय नुकसान ज्यादा होने लगेगा। तो हमें ये चीजों का ध्यान रखना है। अब ये एक घर की तरह हमने बताया है कि स्वच्छ दूध उत्पादन क्या है। आप देखेंगे चार पिलर इसमें बताए हैं, वातावरण, पशु, बर्तन, दोहक और इसी तरह से सीढ़ियां भी बताई है कि, कि अगर घर को अच्छा रखना है, घर को अगर हमें साफ सुथरा रखना है, घर का यहाँ अभिप्राय है स्वच्छ दूध उत्पादन, अच्छी दूध की गुणवत्ता। तो ये ये सब चारों पिलर में से एक भी पिलर अगर खराब हुआ तो वो अच्छी क्वालिटी का दूध उत्पादन नहीं हो पाएगा। अगर बर्तन हमने साफ नहीं रखे, प्लास्टिक वाले बर्तन में लेके आए तो इससे अच्छा नहीं होगा। पशु का स्वास्थ्य अच्छा नहीं है या पशु की हमने सफाई नहीं रखी तो इसके माध्यम से भी वो खराब हो जाता है। तो इनमें से कोई भी एक पिलर अगर खराब होता है या कोई भी एक जो यहाँ पे बताया गया है वो अगर सही नहीं है तो दूध की क्वालिटी अच्छा नहीं मानी जाती है। अभी हम जानेंगे कि ये ये सीएमपी का जो स्वच्छ दूध उत्पादन के जो 12 महत्वपूर्ण तरीके हैं, ये समय समय पे आपने बहुत अपने वहां पे भी जाना होगा, तो अब अब हम और जानकारी इसमें प्राप्त करते हैं। सबसे पहला आता है साफ सुथरा और निरोगी पशु। पशु की सफाई साफ सुथरा जरूरी है। बताया तो यह जाता है कि पशु को हर दिन नहलाना चाहिए, लेकिन कभी सर्दी है या किसी ऐसा मौसम है तो पशु को हर दिन नहीं नहला सकते, तो उसकी सफाई जरूरी है। खासतौर से जो थनों को और थनों के आसपास का जो जो जगह है उसको सफाई बहुत जरूरी है। उसके उसे जो कचरा वगैरह दूध में आने का संभावना होती है।
बीमार पशु का दूध समिति पर नहीं देना चाहिए। और इसमें देखते हैं कि जब आपने बीमार पशु है तो उसका कम से कम दो दिन तक दूध पीने लायक नहीं होता है। और जब अगर उसको कुछ दवा लगी है, कुछ एंटीबायोटिक लगा है या कुछ ट्रीटमेंट चल रहा है तो उसका दूध दो दिन तक समिति तक नहीं देना चाहिए, क्योंकि इसके दूध में एंटीबायोटिक की मात्रा बहुत ज़्यादा आने का संभावना होती है। पशु के रखने की स्थान साफ सुथरा होना चाहिए, हवादार होना चाहिए और ख़ासतौर से जब आप दूध निकालने की बारी आती है तो उस दौरान उससे कुछ समय पहले उसका जो फर्श है वो पूरी तरह से सूखा रखना चाहिए, साफ रखना चाहिए, ताकि फर्श के माध्यम से दूध में कीटाणु नहीं आए। साफ पीने का पानी, आप देखेंगे दूध में कितना सबसे ज़्यादा क्या तत्व होता है, पानी होता है। अगर हम पानी ही खराब दे दें तो जो दूध की क्वालिटी है वो पूरा खराब हो जाता है। तो जो हम ये कहते हैं कि जो हम पानी पीने लायक हो, जो हम पीते हैं, वही पानी पशु को हमें पिलाना चाहिए। बर्तन के बारे में पहले भी हमने बात किया है। आप इस फोटो के माध्यम से ये देख पा रहे होंगे कि कहीं क्रॉस का निशान बनाया हुआ है। इसका मतलब ये होता है कि आप प्लास्टिक के बर्तन बिल्कुल काम में न लें। क्यों क्यों ना काम में लें? क्यों? क्योंकि कुछ समय के बाद इसके अंदर एक सतह जम जाती है, पीली सतह जम जाती है और उस पीली सतह में बैक्टीरिया चिपक जाता है। वो चिपक जाके अपनी संख्या में वृद्धि करता है। आपको तो पहले बताया ही है कि कि, किस तरह से वृद्धि करता है। एक घंटे के अंदर वो 100 से 400 हो जाता है और चार घंटे के अंदर वो एक लाख पहुँच जाता है। तो आप देखेंगे कि ये प्लास्टिक वाला जो बर्तन काम में लेंगे तो उससे गंध, कुछ समय के बाद गंध भी आती है। गंध किस कारण से आती है? ये बैक्टीरिया अंदर जमा हो जाता है, चिकनाई जमा हो जाती है। तो ये सब चीज़ें के कारण प्लास्टिक का तो बिल्कुल काम में ही नहीं ले। हम तो ये कहेंगे कि स्टील के काम में ले, अगर स्टील के नहीं ले सकते तो एल्यूमिनियम काम में ले सकते हैं, लेकिन एल्यूमिनियम का सतह जो भी, जो इस पिक्चर में बताई गई है वो टूटी फूटी नहीं होना चाहिए। अगर टूटी फूटी होगी तो अंदर भी सतह खराब होगी। और बर्तनों को समय समय पर साफ करना बहुत ज़रूरी है। आ, समय साफ किससे करें? राख से बिल्कुल साफ नहीं करना चाहिए। गांव में जो मिट्टी होती है उससे साफ नहीं करना चाहिए। हमें इसका वॉशिंग पाउडर जो आता है या साबुन है, इस तरह का चीज़ें काम में लेनी चाहिए, डिटर्जेंट्स। दूध धोने से पहले साबुन को अच्छी तरह से हाथ धो लेना चाहिए। अब कब हाथ धो लेना चाहिए? दूध धोने से पहले या शौचालय का उपयोग करने से पहले या गोबर वगैरह उठाने से पहले, उठाने के बाद हमें हाथों को अच्छी तरीके से साफ करना चाहिए। साबुन से हाथ धोना जरूरी है। साबुन से धोएंगे तभी उससे कीटाणु उसमें हाथों से चले जाएंगे, नहीं तो कीटाणु पानी से धोने से पूरी तरह से कीटाणु नहीं जाते हैं। इसी तरह इसमें पिक्चर में ये दिखाया गया है कि जो नाखून है वो बड़े नहीं होने चाहिए दूध धोने वाले या जो रख रखाव करता है। आपका अगर कट वगैरह लगा है तो उसको बेंडे से कम बंद करके ही दूध निकालना चाहिए।
थनों की साफ सफाई ज़रूरी है। पानी से पहले से साफ करें और उसके बाद साफ कपड़े से पोंछना चाहिए। अभी ये एक और महत्वपूर्ण बात है कि पहली धार थनों से हर जो थन है उससे निकालनी चाहिए। क्यों? क्योंकि पहली धार में बैक्टीरिया लाखों की संख्या में होते हैं। वो अगर दूध में आ गए और शुरू में दूध में आ गए तो वो आगे जाके बहुत खराब करेंगे, इसलिए पहली धार अलग करके अलग से निकाल दे और उसको अलग फेंक दे और बाकी दूध को समिति तक लेके जाना चाहिए और खुद सेवन करना चाहिए। यहाँ पे पिक्चर के माध्यम से ये दिखाया गया कि किस तरह से कीटाणु अंदर प्रवेश करता है। इस तरह से आप देखेंगे कि जो नली का मुंह रहता है वो कुछ समय के लिए खुला रहता है। दूध जैसे निकाला उसमें जो जानवर ज्यादा दूध देता है उस उसमें नली का मुंह ज्यादा समय के लिए खुला रहता है। तो हो सकता है कि पाँच से दस मिनट तक ये नली का मुंह खुला रहता है और अगर जानवर नीचे बैठ जाता है तो यहाँ पे फर्श के माध्यम से बैक्टीरिया दूध के थन थन में अंदर प्रवेश कर जाएंगे और अंदर जो दूध के कण है उसमें पहुंच जाएंगे और अपनी संख्या में वृद्धि करेंगे। इसी कारण से कहते हैं कि पहली धार निकाल दो तो जितने भी बैक्टीरिया है वो निकल जाएंगे। अब बात आती है हमारे खुद की, जो दूध दोहने वाले हैं वो किस तरह से अपनी साफ सफाई रखते हैं। जैसा कि पिक्चर में ये दिखाया गया है कि अपना सिर जो है वो ढक के रखना चाहिए और अपनी व्यक्तिगत साफ सफाई पर बराबर ध्यान रखना चाहिए। हाथ हाथ साबुन से धुले होने चाहिए, है ना। और इसमें आप देखेंगे कि क्या किन लोगों को दूध नहीं धोना चाहिए। अगर इस तरह की बीमारी है किसी को तो उनको दूध नहीं धोना है, कट लगा है, चोट लगा है इस तरह से, तो उनको बिल्कुल दूध नहीं धोना है। व्यक्तिगत साफ सफाई पे बहुत ध्यान देना है। आजकल तो कोरोना के समय में आप पूरे जागरूक हो चुके हैं, सभी को पता ही है, तो साबुन से बहुत अच्छी साबुन से अच्छी तरह से हाथ धोना है। कोरोना के कारण तो ये बताया गया कि साबुन साबुन को कम से कम साबुन से किस तरह से सात स्टेप्स भी आ गई है, वो स्टेप्स फॉलो करना है। वो स्टेप फॉलो करेंगे कि आपका भी आप भी स्वस्थ रहेंगे और आपका जानवर भी स्वस्थ रहेगा और दूध की क्वालिटी भी अच्छी रहेगी। और दूध धोने धोते समय तंबाकू है, सिगरेट है, इस तरह का जो चीजें है वो बिल्कुल नहीं करना है। इसके साथ ये बताया है कि दूध धोते समय पशु को हरा चारा खिलाना चाहिए। इसका हरा चारा है या जो सूखा चारा जो भी आप खिला सकते हैं, इसके पीछे इसके पीछे लॉजिक ये है कि पशु को हमें कम से कम 20 मिनट तक नीचे जमीन पर नहीं बैठना देना है, क्योंकि अगर नीचे बैठ गया तो उसमें पहला बताया जैसे कि बैक्टीरिया उसमें प्रवेश कर जाते हैं, तो इसलिए पशु को खड़ा रखना है 20 मिनट तक और उसके लिए उसको चारा खिलाए या जो भी खिलाए उसको खिलाना चाहिए।
अब दूध निकालने के पश्चात क्या करना है, आपको जीवाणुनाशक गोल का, का प्रयोग करें। इसमें सभी प्रकार के आते हैं, जैसे कि स्प्रे करने वाला भी गोल आता है। और इसमें क्या होता है कि ये जो बाहर की सतह पर अगर बैक्टीरिया लगा है तो वो स्प्रे करने से या उसको गोल प्रयोग लेने से वो बैक्टीरिया वहीं पे मार देगा और बैक्टीरिया इसमें टीट अंदर प्रवेश नहीं करेगा। तो ये सभी प्रकार के एनडीडीबी ने ये पहले बनाया है, इसको साफ किट के नाम से जाना जाता है, मार्केट में अवेलेबल है और भी बहुत सारे अभी ब्रांड के आ गए हैं। तो आप ये प्रयोग में करेंगे तो आपका ये देखेंगे कि तो जो जो आमतौर पर समस्या आती है थनैला रोग और इस तरह की, उससे आप थोड़ा बचाव कर सकते हैं। तो ये काम में लेना ज़रूरी है। अब जैसा कि मैंने बताया कि दूध को दोहने के बाद अपने समय अपने अपने पास ज़्यादा समय के लिए नहीं रखे, उसको जितना जल्दी हो सके समिति तक पहुंचना चाहिए। यहाँ पे एक ये बताना ज़रूरी कि जो दूध में बहुत सारे ऐसे तत्व होते हैं जो दूध को कुछ समय के लिए बैक्टीरिया से रोक सकते हैं। बैक्टीरिया की संख्या को शुरू में वो बढ़ने नहीं देंगे, तो वो समय बहुत कम होता है। इसलिए ये बताया जाए कि जितना जल्दी हो सके, हो सकता है कि दो घंटे के अंदर जो है दूध पीएमसी में ठंडा हो जाना चाहिए। तो इतना अगर आप अपने यहाँ पे दूध दुआ है और आधे घंटे के अंदर समिति तक लेके गए हैं और बीएमसी पे वहाँ बीएमसी लगी है और दूध को ठंडा कर जाते तो इसमें बहुत अच्छा क्वालिटी मिलेगा। तो मैंने जो पहला परीक्षण का बताया था कि एमबीआरटी टाइम, अगर आप इस तरह से फॉलो करते हैं कि अगर दो घंटे के अंदर दूध को ठंडा कर जाते हैं तो एमबीआरटी टाइम बहुत अच्छा मिलेगा, वो चार पाँच घंटा मिल सकता है। तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए या हमें पूरा हमारी तरफ से सुनिश्चित करना चाहिए कि दूध को जैसे दोहे और समिति तक लेके जाए। यहाँ पे बीएमसी बीएमसी का पर्पज यही होता है कि दूध को ठंडा करना है। मशीन लगी होती है तो लेकिन हमें इसका जो फ़ायदा, वास्तव में फ़ायदा कब मिलता है, जब आप समय पे दूध बीएमसी के अंदर चला जाए। समिति पर कलेक्शन अगर 9 बजे तक चल रहा है, 10 बजे तक चल रहा है, तो उससे बीएमसी पे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, क्योंकि 10 बजे तक वो बैक्टीरिया दूध में बढ़ गए, वो लाखों की संख्या में बढ़ गए। अब बीएमसी में दूध डालो और ठंडा करो तो उससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। इसलिए मैंने बताया कि दो घंटे के अंदर अंदर अगर आप दूध को ठंडा कर देते हैं, मशीन में डाल देते हैं, तो उससे दूध की क्वालिटी बहुत अच्छी मिलेगी और उससे जो पदार्थ बनेंगे वो भी बहुत अच्छे बनेंगे। अब ये किसान भाई बहनों ने बहुत सारी मेहनत की है, तो इसके साथ समिति का भी बहुत बड़ा रोल होता है उसको क्वालिटी को बरकरार रखने के लिए। तो समिति किस तरह की होनी चाहिए? जो समिति होती है वो उसकी एक ठोस इमारत होनी चाहिए, उसमें जो फर्श होता है वो पक्का होना चाहिए, क्षतिग्रस्त नहीं होना चाहिए। साफ सफाई का बहुत ध्यान रखना है समिति में की बिल्डिंग में भी, उसमें मकड़ी के जाले, मक्खियाँ वगैरह नहीं आनी चाहिए।
और पर्याप्त मात्रा में गर्म पानी की व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि जो कैन आएँगे, आपका जो बर्तन आएँगे, उसको साफ सफाई करना है, वो भी गर्म पानी से साफ करेंगे करेंगे तो ही उसका सफाई अच्छे से होगी, नहीं तो पानी से, नॉर्मल पानी से धोने में बैक्टीरिया नहीं जाएगा। इसी तरह वहाँ परीक्षण की सुविधा भी होनी चाहिए, वहाँ पे फैट एसएनएफ का टेस्टिंग मशीन के साथ साथ एडल्ट्रेशन जो मिलावट की जांच का भी वहाँ पे फैसिलिटी होनी चाहिए। और जो कर्मचारी वहाँ पे है, सेक्रेटरी है, टेस्टर है, जो साफ सफाई करने वाला बंदा है, उसकी व्यक्तिगत साफ सफाई अच्छी होनी चाहिए, उसको उसको प्रतिदिन अच्छे कपड़े, स्वच्छ कपड़े, साफ कपड़े पहनने चाहिए। तो ये तो बात हो गई सहकारी समिति की बिल्डिंग के बारे में। आप देख सकते हैं कि आदर्श बिल्डिंग किस तरह से होनी चाहिए। यहाँ पे अच्छे से सभी बीएमसी में सब दूध दे रहे हैं, कलेक्शन चल रहा है, है ना। अब हम यहाँ पे एक जो टॉपिक बच गया था वो है एडल्ट्रेशन, मिलावट के बारे में। स्वच्छ दूध को क्वालिटी तब तक अच्छी नहीं मानी जाती जब अगर दूध में मिलावट है तो उसकी क्वालिटी बिल्कुल अच्छी नहीं मानी जाती है। मैंने इससे पहले बैक्टीरिया के बारे में बात किया, इससे पहले मैंने एंटीबायोटिक के बारे में बात किया, इससे पहले एफ्लाटॉक्सिन के बारे में बात किया। मिल्क एडल्ट्रेशन ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है। किसान अपने लेवल पे, हमने जहाँ पे भी हमारा अनुभव है, किसान अपने यहाँ पे कभी भी मिलावट नहीं करता है। ये जो बीच की जो चेन है वहाँ पे मिलावट होती है, तो हमें अपनी तरफ से पूरा प्रयास करना है कि मिलावट नहीं हो। ये हम तो ये कहेंगे कि पानी की भी मिलावट करने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। आप देखेंगे जब पिचासी प्रतिशत पानी है तो और पानी मिलाने की जरूरत क्या है? और अगर पानी मिलाएंगे, पानी मिलाते हैं तो पानी अगर खराब है तो दूध की क्वालिटी अच्छे होते हुए वो खराब हो जाएगी। तो ये बिल्कुल ध्यान रखना है कि किसी भी प्रकार की मिलावट से हमें बचना चाहिए और समिति पे पर्याप्त मात्रा में फैसिलिटी होनी चाहिए। यहाँ पे यहाँ तीन, तीन तरह का यहाँ किट दिखाया गया है जो एनडीडीबी ने आ, बनाया है, डिजाइन किया है। आ, ये तीन प्रकार के होते हैं, लार्ज है, मीडियम है, स्मॉल किट है, जिसमें एडल्ट्रेशंस जो है, मिलावट जो है वहाँ पे जांच की जाती है। तो समिति पे भी ये समिति लेवल पे जांच की जाती है। अभी तो अभी तो जो समिति पे बहुत तरह की सुविधा आ गई है, जो बहुत रैपिड टेस्ट जो बोलते हैं वो भी आ गई है। अभी तो मशीन भी है जो मिल्को स्क्रीन है वो भी टेस्ट कर लेती है इसमें क्या क्या मिलावट है या नहीं है। तो हमें मिलावट से बिल्कुल परहेज करना चाहिए, बिल्कुल नहीं उस पर करना चाहिए और, और लोगों को भी जागरूक करना चाहिए कि हमें इस तरह का कुछ भी मिलावट दूध में नहीं आनी चाहिए। खाद्य पदार्थ, जैसा कि मैंने सबसे पहले बताया कि अगर कच्चा दूध की क्वालिटी अच्छी होगी तभी हम अच्छे क्वालिटी का दूध पदार्थ बना सकते हैं। अगर अच्छी नहीं है तो बिल्कुल हम आ, उसको आ, अच्छा नहीं कर सकते हैं। जैसा पदार्थ आएगा, जैसा कच्चा दूध आएगा, उसी हिसाब से वो डेयरी प्रोसेस करके पैक करके ग्राहक के पास पहुंचाएगा।
तो इसमें इस फ़ोटो के माध्यम से मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि आप समिति से जुड़े हैं, आप संगठ मिल्क यूनियन से जुड़े रहते हैं। तो आपका जब मिल्क यूनियन जैसे अमूल है, सरस है, नंदिनी है, ये बड़े बड़े ब्रांड, ये ब्रांड कब बनते हैं? जब ग्राहक को इसमें ट्रस्ट आता है, उसमें विश्वास जागता है। और विश्वास कैसे जागेगा? जब अच्छा दूध उसको मिलेगा। और अच्छा दूध एक दिन नहीं, लगभग सारे समय जब भी वो खरीदता है उसको सही समय पे स, स, अच्छा क्वालिटी का दूध या दूध के पदार्थ मिले। तो ब्रांड की जो इमेज बढ़ती है, ब्रांड की अगर इमेज बढ़े बढ़ती है तो इसका फ़ायदा किसको मिलेगा? इसका फ़ायदा मिलेगा जो मेंबर्स है, किसान इसके मेंबर्स है। तो किसानों को कभी बोनस के रूप में, कभी इंसेंटिव के रूप में, और अगर ब्रांड इमेज बनती है तो डेयरी को सीधा सीधा फ़ायदा होता है। डेयरी को फ़ायदा मतलब किसानों को फ़ायदा, जो मेंबर उससे जुड़े हुए हैं, है ना?
इसका ब्याज जारी।
तो इस तरह से है। तो मैं इसके माध्यम से ये सारा अभी स्वच्छ उत्पादन के बारे में जानकारी आपसे साझा की है। तो अभी हम प्रश्न, आपके प्रश्न है उसके लिए हम बात करेंगे। धन्यवाद।
और कोई प्रश्न पूछना चाह रहे हैं? दूसरा
सर मेरे मेरे क्वेश्चन है सर कि फार्म को कितना भी साफ रखे सर फिर भी जो मक्खी होती है आ ही जाती है इसके लिए क्या किया जाए?
जी।
अ, जी अ, इसका मतलब मैंने एक सोल्यूशन देखा था एक प्रोग्रेसिव डेयरी फार्म और एक छोटा फार्म में भी। एक ग्लू ट्रैप्स आती है जो मतलब पेस्ट को उसके ओर अट्रैक्ट करता है। जैसे आपने रस्सी जैसे भी एक ग्लू ट्रैप आएगा या उसको लटकाने से क्या होता है उसके फ्रेगनेंस आता है। उसके फ्रेगनेंस या स्मेल के थ्रू ये मक्खी उधर जाके चिपक जाती है ताकि दूध निकालते समय या पशु के ऊपर या तनों के ऊपर वो रहा नहीं। आप इसका आप यूज कर सकते।
तो लगता है प्रश्न समाप्त हो चुके हैं। ठीक है, तो तो इसका भी समापन कर, करने का समय आ चुका है। तो मैं अपना जो है पहले तो कार्यक्रम को संबोधित करने एवं आपको जानकारी देने हेतु मैं डॉक्टर सुरेश पहाड़िया एवं डॉक्टर जगदीश नायका को धन्यवाद देना चाहूँगा।